नमस्कार दोस्तों, मैं अनुराग वर्मा स्वागत करता हूं आप सभी का Trends Study Point में। तो इस वीडियो में हम DC motor के 25 सवालों को करेंगे। बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट सवाल है और इसकी पीडीएफ को हम अपने टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर देंगे। आप इसको जाके डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप सभी को मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप सभी को मिल जाएगा, वहाँ से आप जाके इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले चैनल पर अगर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को शुरू से लेके अंत तक ज़रूर देखिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि 25 में से आपके कितने सवाल सही गए हैं। तो अब ज़्यादा समय वेस्ट किए बिना चलो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको लाभ होगा। क्वेश्चन नंबर एक है, फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम के अनुसार अंगूठा क्या दर्शाता है? तो क्वेश्चन नंबर एक का आंसर कीजिए। तो बिल्कुल दोस्तों, फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम के अनुसार अंगूठा जो है वो चालक की घुमाव दिशा को दर्शाता है। तो ऑप्शन सी जो है वो राइट आंसर होगा, ऑप्शन सी राइट होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक मिनट, इसमें और भी बता देते हैं। तो फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम है, इसमें अंगूठा जो है वो चालक की घुमाव दिशा को दर्शाता है, ठीक है। और इसमें जो तर्जनी होती है वो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को दर्शाती है और मध्यमा जो होती है वो कंडक्टर में बहने वाले धारा की दिशा को बताती है। अब चलिए अब बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे। DC motor का घूमने वाला भाग है। क्वेश्चन नंबर टू का आंसर कीजिए। DC motor का घूमने वाला भाग है। तो बिल्कुल दोस्तों ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। DC motor का घूमने वाला भाग होता है आर्मेचर। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसे याद रखिएगा। चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं।
तो क्वेश्चन नंबर थ्री, DC motor का कार्य क्या है? क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर कीजिए। DC motor का क्या कार्य है? तो बिल्कुल दोस्तों ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, option B is the right answer. चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number four, back EMF का मान सदा सप्लाई ईएमएफ से डैश होता है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर करेंगे। बैक ईएमएफ का मान सदा सप्लाई ईएमएफ से डैश होता है। तो बिल्कुल दोस्तों ऑप्शन बी राइट आंसर है, कम होता है। बैक ईएमएफ का मान हमेशा सप्लाई ईएमएफ से कम होता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, वह DC motor जिसमें शंट और सीरीज दोनों प्रकार की वाइंडिंग होती है तो उसे क्या कहेंगे? क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर कीजिए। तो बिल्कुल दोस्तों ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, कंपाउंड मोटर कहेंगे। वह DC motor जिसमें शंट और सीरीज दोनों प्रकार की वाइंडिंग पाई जाती है उसे कंपाउंड मोटर कहते हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number six, DC motor की रेटिंग किसमें मापी जाती है? तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर कीजिए। तो बिल्कुल दोस्तों DC motor की रेटिंग को हम एचपी यानी हॉर्स पावर में मापते हैं, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
दोस्तों वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर आपने अभी तक इसे लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। एंड तक देखेंगे तभी आपको मज़ा आएगा और आपको कुछ सीखने को मिलेगा, तो एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। तो क्वेश्चन नंबर सेवन देखेंगे, भंवर धारा हानि को कम करने का उपाय है। इसमें में से कौन सा है जो कि भंवर धारा हानि को कम करेगा? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर कीजिए। तो बिल्कुल दोस्तों ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, लैमिनेटेड आर्मेचर कोर। तो आर्मेचर कोर को हम क्या कर देंगे, लैमिनेट कर देंगे, जिससे क्या होगा, एडी करंट लॉस है वो कम हो जाएगा, भंवर धारा हानि कम हो जाएगा। तो ऑप्शन ए जो है वो राइट आंसर होगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट, किसी डीसी श्रेणी मोटर की घूर्णन गति क्या होती है जब लोड बढ़ाया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर एट का आंसर करेंगे, किसी डीसी श्रेणी मोटर की घूर्णन गति क्या होती है जब लोड बढ़ाया जाता है? तो बिल्कुल दोस्तों ऑप्शन बी जो है वो राइट हो जाएगा, घूर्णन गति जो है वो घट जाती है जब हम लोड को बढ़ाते हैं। अब हमने इसका पता कैसे लगाया वो भी हम आपको बता देते हैं। हमने तो ये वाला फॉर्मूला तो पढ़ा ही होगा फ्रेंड्स, स्पीड बराबर में एन स्पीड को बताता है, और ये हो गया बैक ईएमएफ अपॉन में फ्लक्स। और बैक ईएमएफ यहाँ पे क्या होता है हमारा, हमारा बैक ईएमएफ यहाँ पे होता है V माइनस में I A armature current armature resistance, यही तो होता है हमारा बैक ईएमएफ। तो यहाँ पे लोड को बढ़ाने से मतलब यही है आर्मेचर रेजिस्टेंस, आर्मेचर रेजिस्टेंस को इंक्रीज करना। तो अगर हम इसे इंक्रीज कर देंगे तो क्या होगा, हमारा बैक ईएमएफ जो है वो कम हो जाएगा। और यहाँ पे स्पीड जो है ये डायरेक्टली एन जो है यहाँ पे, ये एन जो है यहाँ पे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है हमारे किसके, बैक ईएमएफ के।
तो जब ये टोटली ये पूरा जब ये हमारा कम हो जाएगा, ये बैक ईएमएफ ही कम हो जाएगा और एन जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इसके, ये घटेगा तो ये भी तो घटेगा ही, तो इसलिए स्पीड जो है घट जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित किन तथ्यों पर बैक ईएमएफ निर्भर करता है? तो क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर कीजिए। निम्नलिखित किन तथ्यों पर बैक ईएमएफ निर्भर करता है? तो बिल्कुल दोस्तों ऑप्शन डी जो है वो राइट हो जाएगा, सभी पर निर्भर करता है। आर्मेचर में, आर्मेचर में समांतर पथों की संख्या पर, मोटर की गति पर और प्रतिध्रुव फ्लक्स पे। आपको ये वाला फॉर्मूला तो याद ही होगा, इसी से ही निकलेगा। Back EMF is equals to N P phi Z upon में सिक्सटी ए। यहाँ पे एन स्पीड हो जाएगी, पी पोल्स हो जाएंगे, एफ फाई यहाँ पे फ्लक्स हो जाएगा, जेड जो है यहाँ पे कंडक्टर हो जाएगा और सिक्सटी तो कांस्टेंट है, और यहाँ पे ए जो है ये नंबर ऑफ पैरेलल पाथ हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। Question number ten, DC motor में प्रेरित वोल्टेज। तो हमें बताना है इसमें dc motor में प्रेरित वोल्टेज। तो क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर कीजिए। Induced voltage in DC motor, DC motor में प्रेरित वोल्टेज। तो बिल्कुल दोस्तों डी dc motor में प्रेरित वोल्टेज जो होता है वो प्रयुक्त वोल्टेज का विरोध करता है। तो ऑप्शन ए जो है वो राइट हो जाएगा। dc motor में प्रेरित वोल्टेज प्रयुक्त वोल्टेज का विरोध करता है।
एक DC Motor में आर्मेचर के रोटेशन के लिए प्रेरित ईएमएफ को बैक ईएमएफ के रूप में जाना जाता है और बैक ईएमएफ उपयोग किए गए वोल्टेज का विरोध करता है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन, कोई DC Motor है, यह मोटर के किस भाग को देखकर पता किया जाएगा? तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर कीजिए। कोई DC Motor है, यह मोटर के किस भाग को देखकर पता किया जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों कम्यूटेटर। कम्यूटेटर को देखकर हम पता लगाएंगे कि यह DC Motor है। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number twelve, DC motor working with 240 volt, if the value of the back EMF is 220 volt, how much current will flow in the armature with resistance of 0.5 ohms? तो इसका तो वो हिंदी में टाइप करना मैं भूल गया, कोई बात नहीं, मैं इसे बता देता हूँ हिंदी में। 246 वोल्ट पर कार्य करने वाली DC Motor में विरोधी विवाहक बल का मान 220 वोल्ट हो तो 0.5 ओम प्रतिरोध वाले आर्मेचर में कितना करंट प्रवाहित होगा। कुल मिला के हमें यहाँ पे जो जो दे रखा है हमें वही लिखना है। पहली बात तो हमें ये फॉर्मूला पता होना चाहिए। एक मिनट पहले तो लिख लेते हैं हम। वोल्टेज हमें दे रखा है कितना, 240 वोल्ट हमें दे रखा है, ठीक है। और यहाँ पे हमें बैक ईएमएफ दे रखा है कितना, 220 वोल्ट, 220 वोल्ट, ठीक है। ये भी वोल्ट, ये भी वोल्ट। और हमें क्या दे रखा है, आर्मेचर रेजिस्टेंस भी दे रखा है 0.5 ओम। तो हमें क्या निकालना है, हमें आर्मेचर करंट निकालना है, आई ए का मान निकालना है, ठीक है। अब हमें ये फॉर्मूला तो पता ही है, ई बी इक्वल्स टू क्या होता है, वी माइनस में आई ए आर ए, ठीक है। तो चलिए अभी देख लेते हैं, पता चल जाएगा अभी।
यहाँ तक तो आप लोग समझ ही गए। तो अब कुछ नहीं करना, इन सभी की वैल्यू को पुट कर देना है, इन्हीं को ही एडजस्ट करके लिख देना है। आई ए बराबर में we minus में ई बी अपॉन में आर्मेचर रेजिस्टेंस। तो यहाँ पे अब वैल्यू रख देंगे, वोल्टेज कितनी है सप्लाई 240 माइनस 220 है यहाँ पे, तो यहाँ पे 220 लिख देंगे, अपॉन में 0.5 कर देंगे। अब जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आएगा 40 एम्पियर। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा 40 एम्पियर, ऑप्शन ए जो है वो राइट हो जाएगा। एक मिनट, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, 40 एम्पियर इसका आंसर होगा। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 13, एक मिनट, क्वेश्चन नंबर 13, यदि DC Motor में बैक ईएमएफ अनुपस्थित हो तो फिर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 13 का आंसर कीजिए। यदि DC Motor में बैक ईएमएफ अनुपस्थित हो तो फिर हमें बताना है। तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, मोटर जो है वो जल जाएगा। अगर बैक ईएमएफ नहीं रहेगा तो मोटर जल जाएगा। तो चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। Question number 14, DC shunt motor का प्रयोग निम्न में से किसके संचालन में किया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर कीजिए। डीसी शंट मोटर का प्रयोग निम्न में से किसके संचालन में किया जाता है? तो बिल्कुल दोस्तों ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, मशीन टूल्स के संचालन में किया जाता है। तो मशीन टूल्स इसका राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 14 का। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 15, हिस्टेरिसिस ह्रास सबसे कम निर्भर करता है। हिस्टेरिसिस लॉस जो है सबसे कम निर्भर करता है। तो क्वेश्चन नंबर 15 का आंसर करेंगे।
हिस्टेरिसिस ह्रास सबसे कम निर्भर करता है। तो ऑप्शन सी जो है वो राइट हो जाएगा, एम्बिएंट टेम्परेचर। एम्बिएंट तापमान पर हिस्टेरिसिस लॉस जो है सबसे कम निर्भर करता है, एम्बिएंट टेम्परेचर। ठीक है, ये राइट आंसर होगा। अब यहाँ पे हम दिखा देते हैं हिस्टेरिसिस लॉस जो है वो किस पे निर्भर करता है। डब्ल्यू एच, ये हिस्टेरिसिस लॉस का फॉर्मूला होता है, ये परमिबिलिटी है, ये मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी है, इसकी पावर है 1.6 इंटू में फ्रीक्वेंसी है, ये ये वॉल्यूम है। तो इन सभी पे ये डिपेंड करता है। तो कुल मिला के हिस्टेरिसिस जो है वो इस पे इस पे डिपेंड करता है, फ्रीक्वेंसी पे भी करता है, मटेरियल क्वांटिटी पे भी करता है, पर टेम्परेचर पे बहुत ही कम निर्भर करता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 16, मोटर की स्पीड मापी जाती है। क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर कीजिए। तो क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर हो जाएगा डी, टेकोमीटर। तो मोटर की स्पीड मापी जाती है टेकोमीटर द्वारा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 17, निम्नलिखित में से किसका प्रयोग पंचिंग मशीन में होता है? क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर कीजिए। निम्नलिखित में से किसका प्रयोग पंचिंग मशीन में होता है? तो बिल्कुल दोस्तों ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, डीसी कम्यूलेटिव मोटर का प्रयोग हम करते हैं पंचिंग मशीन में, डीसी कम्यूलेटिव मोटर का प्रयोग करते हैं। तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 18, शंट मोटर का स्टार्टिंग टॉर्क पूर्ण लोड टॉर्क का डैश गुना होता है। तो क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर करेंगे।
शंट मोटर का स्टार्टिंग टॉर्क पूर्ण लोड टॉर्क का डैश गुना होता है। तो ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, डेढ़ गुना होता है। पूर्ण लोड टॉर्क का डेढ़ गुना होता है, वन पॉइंट फाइव। तो चलिए अब नेक्स्ट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, घूर्णन गति पर क्या प्रभाव पड़ता है यदि कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर में लोड बढ़ाया जाए? तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का आंसर कीजिए। घूर्णन गति पर क्या प्रभाव पड़ता है यदि कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर में लोड बढ़ाया जाए? तो बिल्कुल दोस्तों ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, घूर्णन गति जो है वो घटती है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, थोड़ा और जूम कर लें, हम्म, ठीक है। Question number twenty, cumulative compound motor का टॉर्क बताइए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर कीजिए, कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर का टॉर्क। तो बिल्कुल दोस्तों ऑप्शन डी राइट होगा, ए और बी दोनों, यानी कि सीरीज मोटर से कम होता है। कम्युलेटिव कंपाउंड मोटर का टॉर्क जो होता है वो सीरीज मोटर से कम होता है और शंट मोटर से ज़्यादा होता है। तो ऑप्शन डी जो है वो राइट हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, किस मोटर को स्टार्ट करने में कठिनाई होती है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का आंसर कीजिए, किस मोटर को स्टार्ट करने में कठिनाई होती है? तो ऑप्शन डी जो है वो राइट हो जाएगा। एक मिनट, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, डिफरेंशियल कंपाउंड मोटर, इसको स्टार्ट करने में कठिनाई होती है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बड़ा बड़ा क्वेश्चन है सर।
डीसी सीरीज मोटर में फील्ड डाइवर्ट प्रतिरोध प्रयोग करके मोटर की घूर्णन गति परिवर्तित की जाती है। तो क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर कीजिए। डीसी सीरीज मोटर में फील्ड डाइवर्ट प्रतिरोध प्रयोग करके मोटर की घूर्णन गति परिवर्तित की जाती है। तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, सामान्य से अधिक गति के लिए। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, सामान्य से अधिक गति के लिए हम फील्ड डाइवर्ट प्रतिरोध का प्रयोग करते हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 23, निम्न में से कौन से क्षति dc motor में होती है? तो क्वेश्चन नंबर 23 का आंसर कीजिए। निम्न में से कौन सी क्षति dc motor में होती है? तो ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। dc motor में आयरन लॉस भी होता है, लौह क्षति भी होता है, ताम्र क्षति भी होता है और यांत्रिक क्षति भी होता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 24, निम्न में से कौन कौन किसी dc motor की मौलिक आवश्यकताएं हैं? क्वेश्चन नंबर 24 का आंसर कीजिए। निम्न में से कौन किसी dc motor की मौलिक आवश्यकताएं हैं? तो बिल्कुल दोस्तों, उपरोक्त सभी इसका आंसर होगा। किसी भी dc motor की मौलिक आवश्यकताएं जो होती हैं ये सभी होती हैं, मैग्नेटिक फील्ड, आर्मेचर, कम्यूटेटर तथा ब्रश, ये सभी होती है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट एंड आखिरी क्वेश्चन इस वीडियो का। वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको कितने क्वेश्चंस इसमें से कितने क्वेश्चंस के आंसर आपको पता थे। इसकी पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो आप टेलीग्राम चैनल पे जाइए और इसे ज़रूर डाउनलोड कीजिए।
तो चलिए पढ़ लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्या होगा अगर किसी पृथक उत्तेजित dc motor के सप्लाई टर्मिनल को आपस में बदल दिया जाए? तो क्वेश्चन नंबर 25 का आंसर कीजिए। क्या होगा अगर किसी पृथक उत्तेजित dc motor के सप्लाई टर्मिनल को आपस में बदल दिया जाए? What happens if the supply terminals of a separate excited DC motor are interchanged? तो बिल्कुल दोस्तों ऑप्शन भी राइट हो जाएगा, मोटर की घूर्णन दिशा परिवर्तित हो जाएगी। तो ऑप्शन बी जो है वो राइट हो जाएगा, मोटर की घूर्णन दिशा परिवर्तित हो जाएगी। तो ये इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन था। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपके कितने सही गए हैं, और चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसे अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिएगा। चलिए धन्यवाद, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।